तो भाई क्या हाल चाल है सबके, होप सब बढ़िया होंगे। तो आज लगभग पाँच छः दिनों के बाद वीडियो आ रही है। इसका मैंने कारण आपको बताया था कि देखिए जो Renault Triber का अपडेट जैसा जो अपडेशन थी उसको करवाने के लिए हमें जाना था, वो यहाँ जहाँ से हमने गाड़ी ली थी वहाँ पे नहीं हुई, तो हमें अपने घर से लगभग 160-70 किलोमीटर दूर जाकर ये अपडेट करवाना पड़ा, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट था कंपनी की तरफ से। तो अब मैं आपको बात बताऊं कि देखिए ये जो अपडेशन, जो ये प्रॉब्लम सॉल्व की कंपनी है, इसके बारे में आपको कल पूरा एक्सप्लेन करूंगा कि क्या है, आपको बोला है तो क्या क्या इस गाड़ी में होगा। लेकिन जो मेन बात है कि देखिए हम इस गाड़ी में Renault Triber में सात बंदे गए इतने दूर, आप मान, मानेंगे नहीं कि देखिए लास्ट रोवर पर तो मैं खुद ही बैठा था और अपना एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन पूरी बात आपके साथ क्लियर कर दूं कि देखिए हम सात बंदे, ऐसा कोई प्लान नहीं था जाने का, लेकिन वही बात आ गई कि हमारे जो मतलब आप मान लीजिए <laughs> आस पड़ोसी ही थे, उन्होंने भी वहाँ पर जाना था तो साथ में वो भी चले गए। और फिर वही बात, गाड़ी पूरी लोड सात बंदों के साथ, सामान भी ऊपर, हम आपको पता है हमने रूफ रेल्स वगैरह तो कुछ नहीं लगाए, तो सामान भी इस मतलब सात बंदों का Triber में ही फिट किया था। तो वीडियो तो मैंने ज़्यादा नहीं बनाई क्योंकि देखिए ऐसे कुछ लग रहा था कि देखिए पूरी ऐसे फैमिली दिखाना ये सभी को, तो अजीब सा मैंने नहीं बनाई ज़्यादा वीडियो अंदर बैठे हुए सात बंदों के, बस आपके लिए एक आइडिया सा ये मैंने बना दिया है कि सात बंदे हम गए थे। तो आप सभी को बताऊं कि वैसे तो हमारा प्लान सिर्फ चार बंदों का था, तो बाद में जो हमारे <laughs> आस पड़ोसी हो गए वो भी आ गए थे, तो फिर बहुत बड़ी ट्रिप रही, मतलब बड़ी भी नहीं लेकिन ठीक ठाक सात बंदों के हिसाब से। अब मैं आपको बताऊंगा कि देखिए लास्ट रो पर जो मैं खुद बैठा था, क्योंकि देखिए और तो हमारे साथ जो थोड़े से एज्ड बंदे भी थे तो उनका लास्ट रो पे बैठना तो मुझे इतना कुछ नहीं लगा, तो मैं खुद ही चला गया था। मैंने कहा क्यों किसी को ऐसे तंग करना, अपनी गाड़ी में खुद ही मज़े लेते हैं लास्ट सीट पर, एक्सपीरियंस भी पूरा पता लग जाएगा। तो मैं आपको बताऊं कि देखिए लास्ट सीट पर मैं लगातार 105 किलोमीटर या 7 किलोमीटर के लगभग लगातार बैठा रहा ना, मतलब लगातार हम चलते रहे। और अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो देखिए गाड़ी बिल्कुल अच्छे से चल रही थी। एसी वगैरह की तो देखिए वैसे आप पूछेंगे कि एसी कैसा रहा, तो एसी की देखिए लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि देखिए हमारे साथ जो भी थे उनकी बातें कि वो उन्हें उल्टियाँ होगी, ऐसा होगा वैसा होगा, तो गाड़ी की जो है मिरर वगैरह जो शीशे वगैरह तो खुले थे और अच्छी हवा आ रही थी पीछे भी। अगर आपको <laughs> नेचुरल हवा चाहिए तो वो देखिए हिमाचल में तो ये चीज़ें मिल ही जाती है। तो एसी की हमने ज़्यादा ज़रूरत, एसी हमने यूज़ किया ही नहीं पूरी ट्रिप में, जो लगभग 400-500 किलोमीटर के ट्रिप थी हमारे आना जाना। तो ये एसी की तो बात मैं आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन बैठने की सात सीटर के हिसाब से अगर आप देखें तो Renault Triber में मैं कहूँगा एक बारी को आप लगभग 80-90 किलोमीटर पीछे, अगर मेरी हाइट के हिसाब से, मेरी हाइट लगभग आपको पाँच पाँच पॉइंट आठ नौ के आसपास की देखने को मिल जाएगी। छः फुट से थोड़ा ही कम मान लीजिए। तो देखिए लास्ट रो पर मैं बैठा था तो काफ़ी अच्छा स्पेस तो देखिए वहाँ पर मिल जाता, थोड़ा थाई सपोर्ट की कमी है, लेकिन जैसे अगर आपको ज़रूरत पड़ेगी तो Renault Triber में मुझे लगता है कि नॉर्मल रोडों पे तो काफ़ी अच्छे जो अपने हाईवे या एन एच वगैरह मतलब जो भी मेन रोड होगी उन पर चलेगी। वहीं अगर थोड़े से हिली एरिया पे ले जाते हैं आप, क्योंकि हिमाचल में तो हिली ही है, तो यहाँ पर भी मुझे लगता है काफ़ी अच्छी इसने परफॉर्मेंस दी है सात बंदों के साथ विद सामान जो लगेज वगैरह था। लगेज वगैरह भी हमने एडजस्ट कर लिया था सीटों के बीच बीच में रखकर आगे, क्योंकि स्पेस मतलब ठीक मैनेज हो रहा था। अब मैं आपको माइलेज बताऊं कि देखिए एंड में इस गाड़ी के सात बंदों के साथ पूरे लोड के साथ माइलेज कैसी आई। तो माइलेज इसने हमें लगभग एक साइड में बता रहा हूं सिर्फ जाने जाने का, तो 18 की माइलेज इस गाड़ी ने हमें शो की, जो मुझे लगता है कि इसने दे ही दी होगी, या थोड़ा बहुत अगर आप सतारह की भी मान लीजिए तो मुझे लगता है काफ़ी अच्छी माइलेज गाड़ी ने निकाल के दी है। नॉर्मल जो स्पीड थी वो तो गाड़ी की मतलब फिफ्थ गियर में ऐसे ही चल रही थी, आप मान लीजिए फिफ्टी सिक्सटी के आसपास, तो मतलब काफ़ी अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस रही गाड़ी की। सात बंदों के साथ ऐसे रोडों पे तो काफ़ी अच्छी चली जाती है। वहीं अगर कुछ एक्स्ट्रा ही हिली एरिया पे अगर आप ले जाएंगे जहाँ पर मतलब गाड़ी स्ट्रगल आपको खुद ही लग जाता है कि यहाँ पर स्ट्रगल करेगी, तो वहाँ पर थोड़ा बहुत आपको Triber की पावर में कमी होगी। लेकिन ऐसी जगहों पे पूरे हिली एरिया पे, अब मैं आपको अपनी लोकेशन बता देता हूँ जिससे आपको आइडिया हो जाएगा अगर आप यहाँ हिमाचल में आए होंगे। तो हम देखिए सुंदरनगर मंडी से चले थे कांगड़ा तक, तो बीच में आप सभी को पता है मतलब मोड़ का तो बहुत ही ज़्यादा मोड़ ही मोड़ है और रास्ते बहुत ज़्यादा हैं। तो इस अगर आपने देखा होगा इन जगहों पर तो इस तरीके के रोडों पर Triber की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही। ये मैं आपको बता बताना चाहता था आज की वीडियो में कि देखिए सात बंदों के साथ मेरा पहला एक्सपीरियंस था इतने दूर जाने के साथ, और गाड़ी ने बिल्कुल अच्छा परफॉर्म किया। एसी की थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती थी अगर हम लगाते, क्योंकि देखिए लास्ट रो तक एसी की कूलिंग इतनी नहीं पहुंचती। तो बस ये था वीडियो में, बाकी कल की वीडियो में आपको सारा अपडेट दूंगा कि क्या क्या हुआ, क्या क्या अपडेट Renault Triber में हुआ। बाकी सात बंदों के साथ इस गाड़ी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर ही दिया, मुझे तो ऐसा लगता है। तो ये है वीडियो में। और देखिए एक बात मैं फिर से एंड में आपको कन्फ्यूज है कि कर ही दिया मैंने बोला, तो इसका मतलब मेरा ऐसा है कि देखिए अगर आप प्रॉपर सेवन सीटर लेना चाहते हो तो आप अर्टिगा की तरफ चले जाएं। ये तो देखिए Triber ये जो है ये गाड़ी ऐसी है कि आपको देखिए कभी कभार जैसे हमें जरूरत पड़ गई कि हमें सात बंदे बिठाने हैं तो इसके लिए अच्छा है। और बाकी अगर आपको पूरी seven seater proper seven seater चाहिए तो आप अर्टिगा या किया कैरेंस इन गाड़ियों की तरफ जा सकते हैं। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाय।